तो एच टी एम एल का मतलब हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है और ये इंटरनेट में मार्कअप लैंग्वेज के तहत यूज़ होती है। एक मार्कअप लैंग्वेज से क्या मुराद है? सो मार्कअप लैंग्वेज उसी तरह से आप इसको समझ सकते हैं जिस तरह से अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन करें तो आप किसी टेक्स्ट को टाइटल बना देते हैं, किसी को बोल्ड करते हैं, किसी को अंडरलाइन करते हैं, किसी को टैली करते हैं। जिस तरह से आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अपने डॉक्यूमेंट्स को इस तरह से ब्यूटीफाई कर सकते हैं, हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज में आप क्या करते हैं कि वेबसाइट्स बना सकते हैं और तकरीबन सारे के सारा इंटरनेट इसी लैंग्वेज के ऊपर चल रहा है। अब ये लैंग्वेज ज़्यादातर डेवलपर्स को आती है जो इसको यूज़ करके वेबसाइट बनाने और उसको बेहतर करने के लिए यूज़ करते हैं। हमने इस लैंग्वेज को सिर्फ इतने अंडरस्टैंड करना है जितना हमारे लिए seo की हद तक ठीक है, और हम इससे इतनी डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो हमने समझनी है। वो वो ये कि ये बेसिकली वेब का स्टैंडर्ड है और जब हम seo की बात करते हैं तो हमारा वेबसाइट से पाला तो पड़ता ही है, क्योंकि हमने जो ऑप्टिमाइज़ करना है वो वेबसाइट को ही करना है। तो वेबसाइट किस तरह से बनी है ये समझना भी ज़रूरी है, ताकि हम डेवलपर के साथ जब मिलके काम कर रहे हों या हम टीम के साथ मिलके काम कर रहे हों तब उनको गाइड भी कर सकें और हमें जितना खुद समझ आती है हम उसको खुद अपनी हद तक ठीक भी कर सकें। सो, अगर आप किसी वेबसाइट को ओपन करें और कोई भी यूआरएल विज़िट करें तो आपको जो वेबसाइट नज़र आती है वो बड़ी ब्यूटीफुल या एक खूबसूरत किस्म का उसका ओवरव्यू होता है। फॉर एग्जांपल मैं अगर गूगल डॉट कॉम खोलूँ तो कुछ इस तरह की नज़र आती है, लेकिन अगर आप गूगल डॉट कॉम का सोर्स देखना चाहें या मतलब ये कि अगर आप उसका कोड देखना चाहें तो आप क्रोम पे हों तो राइट क्लिक करके उसके व्यू सोर्स पे जाएं और आपको कुछ इस तरह से नज़र आएगा। तो बेसिकली मुझे तो जब वेबसाइट नज़र आई थी तब तो उसका एक बड़ा अच्छा सा लोगो था और उसके नीचे एक सर्च बार था और वो मुझे कह रहा था कि सर्च करो, लेकिन जब पीछे आप कोड देखेंगे तो कोड कुछ इस तरह से नज़र आता है और ये लैंग्वेज हम इंसानों को समझ नहीं आती। लिखी इंसानों ने ही है, लेकिन ये लैंग्वेज बेसिकली कोडिंग है जो सिर्फ कोडर्स यानी कि डेवलपर्स या जो प्रोग्रामिंग करते हैं उनको समझ आती है और वो ये करते हैं। और हमारे लिए ये जो फ्रंट एंड है हम इसको देखते हैं। असल में जो गूगल विज़िट करता है आपकी वेबसाइट तो वो आपका फ्रंट एंड नहीं देखता, वो ये वेबसाइट नहीं देखता जो आपको नज़र आ रही है, वो असल में ये वेबसाइट देखता है जो पीछे कोड है और ये कोड ही असल में आपकी वेबसाइट है।
लेकिन जब ये कोड ब्राउज़र में लोड होता है, यानी कि जो क्रोम ब्राउज़र या फायरफॉक्स या इंटरनेट एक्सप्लोरर जो भी ब्राउज़र आप यूज़ करते हैं, तो वो ब्राउज़र इस कोड को वेबसाइट में तब्दील कर देता है, जो हमें पढ़ना भी आसान होती है और देखना भी आसान होती है। सो, ये चीज़ अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है कि पूरे का पूरा इंटरनेट कुछ इस तरह के कोड पे चल रहा है। वो इस तरह हमारी वेबसाइट्स हमें नज़र आती हैं, लेकिन गूगल या दूसरे जो क्रॉलर्स हैं या दूसरे सर्च इंजन्स हैं उनको वेबसाइट सिर्फ कोड में नज़र आती है। अब ये कोड होता किस तरह का है? असल में जो कोड है जिसको हम एच टी एम एल बोलते हैं, ये डिफरेंट इसमें एट्रीब्यूट्स हैं और इसमें दो डिफरेंट टैग्स हैं। सो वो टैग्स एंड एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं मैं आपको बता देता हूँ। तो फॉर एग्जांपल ये जो पहला आ, पहला ऑप्शन है, ये एक एट्रीब्यूट है जिसमें हमने ये डिफाइन कर दिया कि ये एच टी एम एल का डॉक्यूमेंट है। और उसके बाद अगर आप देखें तो कुछ टैग्स, मतलब कि हेड टैग ओपन हो रहा है तो नीचे क्लोज भी हो रहा है। सो टैग्स और एट्रीब्यूट्स में फ़र्क ये है कि एट्रीब्यूट्स बेसिकली कुछ खसूसियात बयान करते हैं जो कि ब्राउज़र्स या सर्च इंजन्स के लिए आप लिख सकते हैं, लेकिन ये जो टैग्स हैं इसके अंदर हमारा कंटेंट होता है। एक ख़ास बात याद रखें, टैग के अंदर आपको जब टैग ओपन करते हैं उसको क्लोज भी करते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं अगर हेड ओपन करूँगा तो मैं उसको क्लोज भी करूँगा, मैं अगर बॉडी का टैग ओपन करूँगा तो उसको क्लोज भी करूँगा। सो इस तरह से एच टी एम एल लैंग्वेज चलती है और हमने इसको तकरीबन इतनी हद तक ही समझना है और ये बड़ा आसान है, ये आपको देखने में शायद मुश्किल लग रहा हो, लेकिन seo के लिए ये इतना समझना ज़रूरी है। लेकिन इसके बाद अगर हमें नहीं भी समझ आती तो कोई मसला नहीं है, क्योंकि हमने वेबसाइट बनानी नहीं है, हमने सिर्फ वेबसाइट को ऑप्टिमाइज़ करना है और ऑप्टिमाइजेशन के लिए थोड़ी बहुत एच टी एम एल हमें समझ आ जाएगी जो हम मज़ीद डिस्कस करेंगे, लेकिन थोड़ी बहुत अगर हम सीख भी लें तो उसमें भी हमें फ़ायदा ही होगा। सो एच टी एम एल को मज़ीद मैं बयान कर दूँ कि एच टी एम एल के दो वर्जन्स हैं जो अभी पॉपुलर हैं। एच टी एम एल जो कि रेगुलर एच टी एम एल है उसको वर्जन फोर भी बोलते हैं, अगर आप इसको एच टी एम एल फोर भी कहें तो गलत नहीं होगा, लेकिन जो नई आने वाली एच टी एम एल का वर्जन है वो एच टी एम एल फाइव है। तो दुनिया बड़ी तेज़ी से एच टी एम एल फाइव की तरफ जा रही है और ये ज़्यादा रोबस्ट, ज़्यादा एडवांस्ड और ज़्यादा फंक्शनल वेबसाइट्स के लिए हेल्प करती है। और जब बात हो रही है फंक्शनल वेबसाइट्स की तो एच टी एम एल कभी कभी जावास्क्रिप्ट और सी एस एस के साथ मिलकर भी काम करती है। आ, ये एच टी एम एल की तरह जावास्क्रिप्ट और सी एस एस, यानी कि सी एस एस का मतलब कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स और जावास्क्रिप्ट, ये मिलकर आ, एक नई टेक्नोलॉजी भी डेवलप करते हैं। और ये भी एच टी एम एल की तरह मुख्तलिफ लैंग्वेजेस ही हैं जो डेवलपर्स लिखते हैं ताकि हमारी वेबसाइट ज़्यादा अच्छी परफॉर्म कर सकें या ज़्यादा फंक्शनल या ज़्यादा टेक्निकल वेबसाइट्स अगर जिनकी आप बात करें, जिनमें फॉर एग्जांपल आपको लॉगिन करना पड़े या आपको कोई डेटाबेस सर्च करना पड़े, तो उनके अंदर ये टेक्नोलॉजीज़ हेल्प करती हैं। हमारी गर्ज सिर्फ एच टी एम एल की हद तक ही है, बाकी चीज़ें हम डेवलपर्स के लिए छोड़ देंगे। तो एच टी एम एल के लिए सिर्फ इतनी चीज़ अंडरस्टैंड करनी है कि पूरे का पूरा इंटरनेट एच टी एम एल पर ही चल रहा है और एच टी एम एल हमारे लिए seo के लिए बहुत ज़रूरी है और एच टी एम एल को हम इतना जितना समझ सकेंगे हमारे लिए फ़ायदा है। लेकिन इस कोर्स में हम डिस्कस करेंगे कि हमें seo के लिए एच टी एम एल कितना चाहिए, वो मज़ीद सेक्शन में हम बात करेंगे।